नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। आज मैं आपके लिए सभी एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक wartman me kon kya hai में सभी सेनाओं के प्रमुख के नाम, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के लिए हैं, वही क्वेश्चन लिए हैं जो क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय तटरक्षक बल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है इसका ऑप्शन सी कृष्णस्वामी नटराजन। कृष्णस्वामी नटराजन भारतीय तटरक्षक बल, जिसे कि इंडियन कोस्ट गार्ड भी बोलते हैं, के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना बात हुई है भारतीय तटरक्षक बल की, जिसे कि इंडियन कोस्ट गार्ड भी बोलते हैं। इसकी स्थापना 18 अगस्त 1978 को हुई थी और हर साल भारतीय तटरक्षक बल यानी इंडियन कोस्ट गार्ड डे 1 फरवरी को मनाया जाता है और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, दिल्ली पुलिस के नए कमिश्नर कौन बने हैं? आंसर इसका option A SN Srivastava. SN Srivastava को दिल्ली पुलिस का नया कमिश्नर बनाया गया है। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, रेलवे सुरक्षा बल सेवा, जिसे कि हम RPFS भी बोलते हैं, पहले इसे RPF के नाम से जाना जाता था, ठीक है, यानी रेलवे सुरक्षा बल के नाम से जाना जाता था, लेकिन इसका अब नाम चेंज हो गया है, नाम हो गया है रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी RPFS के नए महानिदेशक कौन बने हैं? आंसर इसका option A Arun Kumar. Arun Kumar railway सुरक्षा बल सेवा के महानिदेशक हैं present me. इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है RPFS, जिसका फुल फॉर्म मैंने आपको रेलवे सुरक्षा बल सेवा बताया। इसका मोटो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। इसका मोटो है यशो लवसव, ठीक है, संस्कृत का शब्द है यशो लवसव, ये मोटो है RPFS का। RPFS की स्थापना हुई थी 27 जुलाई 1872 को और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, ये भी आपने ध्यान रखना है। और अरुण कुमार RPFS के महानिदेशक हैं। फिर जितने भी मैं आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ सब आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, जिसे कि हम CRPF भी बोलते हैं, के अध्यक्ष कौन हैं? आंसर है इसका option B Anand Prakash Maheshwari. Anand Prakash Maheshwari केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, जिसे कि हम CRPF भी बोलते हैं, के महानिदेशक हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है CRPF की यानी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की। इसे हम इंग्लिश में सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स भी बोलते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है CRPF का मोटो, वो है सेवा और निष्ठा। इसकी स्थापना हुई थी 27 जुलाई 1939 को और मुख्यालय है नई दिल्ली में। और मैंने आपको अध्यक्ष बताया आनंद प्रकाश माहेश्वरी हैं। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो जिसे कि हम सीबीआई भी बोलते हैं के अध्यक्ष कौन है? आंसर इसका option B Rishi Kumar Shukla. Rishi Kumar Shukla को केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई का अध्यक्ष बनाया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है सीबीआई, जिसका फुल फॉर्म मैंने आपको बताया केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो होता है। इंग्लिश में हम सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन बोलते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सीबीआई का मोटो। सीबीआई का मोटो है इंडस्ट्री इंपार्शियलिटी और इंटीग्रिटी, और इसकी स्थापना हुई थी 1941 को और हेडक्वार्टर है सीबीआई का नई दिल्ली में, ये भी आपने ध्यान रखना है। और ऋषि कुमार शुक्ला को सीबीआई का अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नौसेना, भारतीय नौसेना जिसे कि हम इंडियन नेवी भी बोलते हैं, के नए प्रमुख कौन बने हैं? आंसर इसका option A Karambir Singh, admiral Karambir Singh. Admiral इनकी रैंक है, नाम है इनका करमवीर सिंह। इनको नौसेना का यानी कि नेवी का नया अध्यक्ष बनाया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है नौसेना की। नौसेना दिवस हर साल 4 दिसंबर को मनाया जाता है और मुख्यालय जो है नौसेना का वो नई दिल्ली में है। ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है कि नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है, एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड जिसे कि हम एनएसजी भी बोलते हैं के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर इसका option A Anup Kumar Singh. Anup Kumar Singh को राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना एनएसजी की बात हुई है जिसे कि हम राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड भी बोलते हैं। एनएसजी का फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड और इसकी स्थापना 1984 को हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है एनएसजी का, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सीमा सुरक्षा बल जिसे कि हम बीएसएफ भी बोलते हैं के नए महानिदेशक कौन बने हैं? आंसर इसका option D Vivek Kumar Johri. Vivek Kumar Johri को सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना वर्ड आया है बीएसएफ, जिसका फुल फॉर्म मैंने आपको बताया सीमा सुरक्षा बल होता है। बीएसएफ का फुल फॉर्म इंग्लिश में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स होता है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है बीएसएफ का मोटो, एग्जाम में पूछा जाता है, ये होता है जीवन पर्यंत कर्तव्य। ठीक है, ये आपने याद रखना है, जीवन पर्यंत कर्तव्य मोटो होता है बीएसएफ का। बीएसएफ की स्थापना हुई थी 1 दिसंबर 1965 को और बीएसएफ का मुख्यालय है नई दिल्ली में। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, मैंने आपको तो महानिदेशक का नाम बता दिया कि वीके जौहरी है यानी विवेक कुमार जौहरी है। आपसे ना महानिरीक्षक का नाम पूछा जाता है। हाल ही में बीएसएफ के नए महानिरीक्षक बने हैं, इनका नाम अभिनव कुमार है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट 21 क्वेश्चन करवाने वाला हूं। जब आपके 21 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, एक बार सभी क्वेश्चन फिर से रिवीजन भी करवाने वाला हूं, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। लास्ट में फ्रेंड्स मैंने आपकी नॉलेज चेक करने के लिए 5 क्वेश्चन का टेस्ट भी रखा है। फ्रेंड्स मैं आपको इतनी शॉर्ट ही देता हूं कि पूरा वीडियो देखने के बाद एक एक क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में हमेशा के लिए याद होने वाले हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल जिसे कि हम CISF भी बोलते हैं के अध्यक्ष कौन है? आंसर इसका ऑप्शन ए राजेश रंजन। राजेश रंजन केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल जिसे कि हम CISF भी बोलते हैं के अध्यक्ष बने हैं। और फ्रेंड्स CISF का फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है central industrial security force. CISF का मोटो है संरक्षण एवं सुरक्षा, ये आपने याद रखना है। और CISF की स्थापना हुई थी 10 मार्च 1969 को और CISF का जो हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सशस्त्र सीमा बल जिसे कि हम SSB भी बोलते हैं के नए महानिदेशक कौन बने हैं? आंसर इसका ऑप्शन सी कुमार राजेश चंद्र। कुमार राजेश चंद्र को सशस्त्र सीमा बल यानी SSB का महानिदेशक बनाया गया है। फ्रेंड जो SSB है इसका जो मोटो है वो है सेवा, सुरक्षा और भाईचारा, ठीक है, ये आपने याद रखना है। और स्थापना हुई थी SSB की 20 दिसंबर 1963 को और जो उसका मुख्यालय है वो नई दिल्ली शहर में है। फ्रेंड जितनी भी आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, जैसे मोटो बता रहा हूँ मैं आपको, हेडक्वार्टर बता रहा हूँ, स्थापना बता रहा हूँ, दिवस बता रहा हूँ, सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नए chief of defence staff CDS कौन बने हैं? आंसर है इसका ऑप्शन ए विपिन रावत। विपिन रावत को नया चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी CDS नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स ये जो CDS का पद है हमारे देश में अभी नया बनाया गया है। पहले क्या होता था फ्रेंड्स, जो तीनों सेनाएं हैं जैसे थल सेना हो गया, वायु सेना हो गया और नौसेना हो गया, इनके जो फ्रेंड प्रमुख होते थे ना वो राष्ट्रपति होते थे, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब क्या है कि राष्ट्रपति के नीचे एक और पद बना दिया गया है CDS। CDS जो है तीनों सेनाएं, मैंने आपको बताया, जैसे नौसेना हो गया, वायुसेना हो गया और थल सेना हो गया, इसके बीच में फ्रेंड्स सामंजस्य स्थापित करेगा, ठीक है। इन तीनों के बीच में कोऑर्डिनेट का काम करेगा, नौसेना, वायुसेना और थल सेना के बीच में, ठीक है। CDS के ऊपर फिर राष्ट्रपति होगा, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस जिसे कि हम ITBP भी बोलते हैं के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर इसका ऑप्शन सी सुरजीत सिंह देशवाल। SS Deshwal यानी सुरजीत सिंह देशवाल को भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस ITBP का नया अध्यक्ष बनाया गया है। ITBP को इंग्लिश में हम इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस भी कहते हैं और हिंदी में भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ITBP का मोटो, वो है शौर्य, दृढ़ता, कर्म निष्ठा। ITBP की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1962 को और इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर नई दिल्ली शहर में है और सुरजीत सिंह देशवाल भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस के अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल जिसे कि हम NDRF भी बोलते हैं के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर इसका ऑप्शन ए SN Pradhan. SN Pradhan को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल NDRF का नया अध्यक्ष बनाया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है NDRF, जिसको कि हम हिंदी में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल बोलते हैं, इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है national disaster response force. NDRF की स्थापना 2006 में हुई थी। इंपॉर्टेंट है इसका मोटो, वो है आपदा सेवा सदैव और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, थल सेना जिसे कि हम आर्मी भी बोलते हैं कि नए सेना प्रमुख कौन बने हैं? आंसर है इसका option A Manoj Mukund Naravane. Manoj Mukund Naravane या बोल सकते हो MM नरवणे को थल सेना का नया प्रमुख बनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है थल सेना की, भारतीय थल सेना की बात हो रही है। भारतीय थल सेना को हम इंडियन आर्मी भी कहते हैं। थल सेना का जो मोटो है वो है सर्विस बिफोर सेल्फ। थल सेना की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1895 को। थल सेना का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भारतीय थल सेना दिवस 15 जनवरी को मनाया जाता है हर साल। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत के नए थल सेना उपसेना प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर है इसका option D SK Saini. SK Saini को नया थल सेना उप प्रमुख बनाया गया है। आपको याद रखना है थल सेना उप प्रमुख बने हैं SK Saini. Important question रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय सेना के उत्तरी कमांड यानी नॉर्थर्न कमांड के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है इसका option A Yogesh Kumar Joshi. Yogesh Kumar Joshi को भारतीय सेना के उत्तरी कमांड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। योगेश, और फ्रेंड्स ये जो भारतीय सेना का जो उत्तरी कमांड है इसका जो हेडक्वार्टर है उधमपुर में है, ठीक है, जम्मू कश्मीर के उधमपुर में भारतीय सेना का उत्तरी कमांड का हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, दक्षिणी कमांड जिसे कि हम साउथर्न कमांड भी बोलते हैं कि नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर इसका option D CP Mohanty. CP Mohanty को दक्षिणी कमांड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया, यानी नया प्रमुख नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना दक्षिणी कमांड की बात हो रही है, इसका जो हेडक्वार्टर है ये पुणे में है। पुणे कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, पश्चिमी कमांड जिसे कि वेस्टर्न कमांड भी बोलते हैं के नए प्रमुख कौन बने हैं या बोल सकते हो नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है option B RP Singh. RP Singh को पश्चिमी कमांड या बोल सकते हो वेस्टर्न कमांड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और पश्चिमी कमांड का जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है ये चंडी मंदिर में है, ठीक है। चंडी मंदिर कहाँ पे है? चंडीगढ़ में है, ठीक है। चंडी मंदिर ब्रैकेट में कर लो आप चंडीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, पूर्वी कमांड जिसे कि हम ईस्टर्न कमांड भी बोलते हैं के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है option A Anil Chauhan. Anil Chauhan को पूर्वी कमांड या बोल सकते हो ईस्टर्न कमांड का नया अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। और फ्रेंड्स ये जो यहाँ पे जो क्वेश्चन था ना हमारा ईस्टर्न कमांड वाले यानी पूर्वी कमांड का, इसका जो हेडक्वार्टर है कोलकाता में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय जांच एजेंसी जिसे कि हम NIA भी कहते हैं के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर इसका option A YC Modi. YC Modi को राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी NIA का नया अध्यक्ष बनाया गया है। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं इस वीडियो का, इसके बाद मैंने आपके लिए इन सभी क्वेश्चन का रिवीजन रखा है। Intelligence bureau IB के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है ऑप्शन बी अरविंद कुमार को इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी IB का नया अध्यक्ष बनाया गया है। फ्रेंड्स, मैं आपको एक गुड न्यूज़ दे देता हूं कि मेरा करंट अफेयर का चैनल लॉन्च हो गया है। ठीक है, करंट अफेयर चैनल लॉन्च हो गया है। करंट अफेयर चैनल का नाम है Ravi study IQ GK 2.0। Ravi study IQ GK 2.0, इसे आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे डेली सुबह 4 बजे करंट अफेयर की वीडियो आती है और बहुत ही एक्सपर्ट लेवल का पढ़ाया जाता है। और फ्रेंड्स, जो हम PDF देते हैं वो बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी का है। पूरे यूट्यूब पे आपको ऐसा PDF नहीं मिलेगा, क्योंकि हमारे PDF की खासियत ये है कि फ्रेंड हम जो भी एक्सप्लेन करते हैं वो PDF पे ऑलरेडी लिखा रहता है। Ravi study IQ GK 2.0 को आपको सर्च करना है यूट्यूब पे और इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए। आप मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Ravi study IQ GK नाम से है। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं रिवीजन। इसके बाद आपके लिए 10 क्वेश्चन का मैंने टेस्ट रखा है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा रिवीजन का, भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है कृष्ण स्वामी नटराजन। दिल्ली पुलिस के नए कमिश्नर कौन बने हैं? SN Srivastava. Railway सुरक्षा बल सेवा RPFS के नए महानिदेशक कौन बने हैं? अरुण कुमार। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल CRPF के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आनंद प्रकाश महेश्वरी। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो CBI के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? ऋषि कुमार शुक्ला। नौसेना यानी नेवी के नए प्रमुख कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है एडमिरल करमवीर सिंह। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड NSG के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अनूप कुमार सिंह। सीमा सुरक्षा बल BSF के महानिदेशक हैं विवेक कुमार जौहरी। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल CISF के अध्यक्ष हैं राजेश रंजन। सशस्त्र सीमा बल SSB के महानिदेशक हैं कुमार राजेश चंद्र। नए chief of defence staff CDS बने हैं विपिन रावत। भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस ITBP के नए अध्यक्ष हैं सुरजीत सिंह देसवाल। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल NDRF के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? SN प्रधान। थल सेना यानी इंडियन आर्मी के नए सेना प्रमुख कौन बने हैं? मनोज मुकुंद नरवणे। भारत के नए उपसेना प्रमुख, थल सेना के उपसेना प्रमुख हैं SK Saini. भारतीय सेना के उत्तरी कमांड के अध्यक्ष हैं योगेश कुमार जोशी। दक्षिणी कमांड के अध्यक्ष हैं CP Mohanty. पश्चिमी कमांड के अध्यक्ष हैं RP Singh. पूर्वी कमांड के नए अध्यक्ष हैं अनिल चौहान। राष्ट्रीय जांच एजेंसी के अध्यक्ष हैं YC Modi. आखिरी क्वेश्चन है रिवीजन का, इंटेलिजेंस ब्यूरो IB के अध्यक्ष हैं अरविंद कुमार। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 21 क्वेश्चन करवाए, उसके बाद मैंने आपको 21 क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया। अब फ्रेंड्स मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का टेस्ट रखा है। सबसे बेहतरीन तरीका होता है फ्रेंड्स पढ़ने की, पहले आप पढ़ो, फिर रिवीजन करो और फिर टेस्ट दे दो। तो मैंने आपको बिल्कुल फ्रेंड्स उसी बेहतरीन तरीके से पढ़ाया है, ठीक है। अब फ्रेंड्स 10 क्वेश्चन का मैंने टेस्ट रखा है, जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट करके देना है। और जो मेरा नया चैनल है Ravi study IQ GK 2.0, उसे जरूर सब्सक्राइब कर लेना। डेली करंट अफेयर की वीडियो आती है, PDF भी दिया जाता है। फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Ravi study IQ GK नाम से है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं टेस्ट। टेस्ट के लिए आपको ऑल the best.
फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेस्ट का, भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, आंसर आपने कमेंट करके देना है। वीडियो कैसी लगी है ये भी आपने जरूर बताना है। दिल्ली पुलिस के नए कमिश्नर कौन बने हैं? चार ऑप्शन हैं आपके पास। फ्रेंड ज़्यादा टाइम चाहिए आपको, वीडियो पॉज कर सकते हो आप। रेलवे सुरक्षा बल सेवा RPFS के महानिदेशक कौन है? चार ऑप्शन हैं आपके पास। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल CRPF के नए अध्यक्ष कौन हैं? चार ऑप्शन हैं आपके पास। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो CBI के नए अध्यक्ष कौन हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नौसेना नेवी के नए प्रमुख कौन नियुक्त हुए हैं? चार ऑप्शन हैं आपके पास। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड NSG के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सीमा सुरक्षा बल BSF के महानिदेशक कौन है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल CISF के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। सशस्त्र सीमा बल SSB के महानिदेशक कौन बने हैं? चार ऑप्शन हैं आपके पास, आंसर आपने कमेंट करके बताना है। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 21 क्वेश्चन करवाए, 21 क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया, 10 क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम से कम 10 फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिए ताकि फ्रेंड्स और भी जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाए। आप मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो। आपको सर्च करना है Ravi study IQ GK। Friends यहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हो फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे। किसी भी क्वेश्चन में डाउट है आप मुझे इंस्टाग्राम पे अपने डाउट्स पूछ सकते हो या फेसबुक पे अपने डाउट्स पूछ सकते हो। ये मेरा नया चैनल है Ravi study IQ GK 2.0, इसे भी फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, Ravi study IQ GK 2.0 subscribe कर लीजिए। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.